दोस्तों, इंटरनेट पर काफी सारी वीडियोस आपको देखने को मिलती हैं जिसमें डिफरेंट ऐप्स या ट्रिक से आपको प्रॉमिस किया जाता है कि आप अपने फोन की बैटरी को 200% तक charge कर सकते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा कि क्या सच में ऐसा किया जा सकता है, या फिर ये बस व्यूज बढ़ाने के लिए ऐसे वीडियोस डाल देते हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि फोन की बैटरी को 100% कैपेसिटी से ज्यादा charge कर सकते हैं क्या? क्या है दोस्तों कि हम इंडियंस किसी भी चीज को ना उसकी कैपेसिटी से ज्यादा ही यूज करने का जुगाड़ निकालते रहते हैं। तो क्या ऐसा ही आप अपने फोन की बैटरी के साथ भी कर सकते हैं? चलिए हम बता दें आपको। नॉर्मली सारे स्मार्टफोन्स में लिथियम आयन बैटरी होती है जिसमें हम छोटी सी जगह में काफी सारा पावर स्टोर करके रख सकते हैं, जिसको हम मिली एम्पियर आवर यानी कि एमएएच में मेजर करते हैं, जिसका मतलब होता है कि बैटरी में कितना इलेक्ट्रिकल charge होल्ड करने की क्षमता है। आपकी बैटरी में जितने ज्यादा एमएएच होंगे आपको उतना ही ज्यादा बैकअप मिलता है। ये तो सीधी सी बात है, आपने भी देखा होगा कि जितनी कैपेसिटी होगी उतना ही ज्यादा नंबर लिखा रहता है बैटरी में। नॉर्मली आजकल के सभी स्मार्टफोन्स में 3000 mAh से 4000 mAh तक की बैटरी देखने को मिलती है। कुछ में ज्यादा भी हो सकती है, जैसे 5000 या 7000 तक भी हैं, जिनको हम charge करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट चार्जर्स का यूज करते हैं, जो अलग-अलग वॉट्स कैपेसिटी के साथ में आते हैं। वॉट मतलब कि सॉकेट से आपकी बैटरी में कितना पावर जाएगा, जो कि बैटरी की कैपेसिटी पर डिपेंड करता है। ज्यादा कैपेसिटी की बैटरी को फास्ट charge करने के लिए चार्जर भी तो ज्यादा वॉट का होना चाहिए, और हमारे सभी फोन्स के साथ उसके सपोर्टेड कैपेसिटी वाले चार्जर ही आते हैं। लेट सपोज अगर आपके पास 4000 mAh की बैटरी वाला फोन है तो आप उसको 10 वॉट के चार्जर के साथ charge करते हैं तो 2 घंटे में बैटरी को 100% charge कर देगा। लेकिन उसके बाद क्या? क्योंकि आजकल सभी फोन्स फुल charge होने पर ऑटोमेटिक charging बंद कर देते हैं, तो भले ही आप उसको रात भर charging के लिए लगा रहने दें और सो जाए मस्त गहरी नींद में, तो भी वो 100% से ऊपर तो जाने वाला नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। बल्कि ओवर charging से आपकी बैटरी के हेल्थ पर काफी इफेक्ट पड़ सकता है, क्योंकि अगर आप रात भर फोन को charging पर लगे रहने देते हैं ना, तो साल में 3 मंथ्स तो वो डायरेक्टली करंट से कांटेक्ट में ही रहता है, जो कि अच्छी बात नहीं है। और अगर रात में आपकी बैटरी रखे रखे 99% पर आती है तो वो फिर से charge होने लगता है और रात भर में 99 से 100% के बीच में झूलता रहता है। ऐसे में अगर साल भर भी आपकी बैटरी चल जाए तो आप मान के चलिए बहुत लकी हैं। तो क्या हो अगर हम ज्यादा वॉट का चार्जर यूज करके हम बैटरी को उसकी कैपेसिटी से ज्यादा charge कर सकते हैं? और इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। हायर वॉट्स का चार्जर यूज करने से आपके फोन के बैटरी charging कैपेसिटी पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो उतना ही charge इनटेक करेगा जितनी उसकी कैपेसिटी है, बल्कि आपके फोन में जाएगा ही नहीं। कुछ केसेस में charging स्पीड पर इफेक्ट पड़ सकता है, और वो भी तब जब बैटरी उसके लिए कैपेबल हो। इसके अलावा आपकी बैटरी 4000 mAh से ज्यादा तो बिल्कुल charge नहीं हो सकती है, भाई उसमें कैपेसिटी इतनी है। बल्कि कभी-कभी ऐसा करने पर शॉर्ट सर्किट या फोन हीटअप जैसे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ सकते हैं। तो इस तरह से आप बैटरी को 200% तक तो बिल्कुल भी charge नहीं कर सकते हैं, ये क्लियर हो गया, क्योंकि उसकी जितनी कैपेसिटी है वो उतना ही charge होगा, डबल नहीं हो जाएगा। ये कोई कपड़े रखने वाला बैग नहीं कि ठूस ठूस के भर दिया।
ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है भाई, जितना उसमें होगा उतना ही जाएगा। तो ये काम किसी एप्लीकेशन के थ्रू बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। दोस्तों याद रहे कि कोई भी एप्लीकेशन आपके हार्डवेयर में चेंजेस नहीं कर सकती है। ज्यादा से ज्यादा जितनी भी बैटरी ऑप्टिमाइजेशन ऐप्स हैं वो आपकी बैटरी को जल्दी ड्रेन होने से रोक सकती हैं या पावर कंज्यूमिंग फीचर्स और ऑपरेशंस और डिफरेंट सेटिंग्स को कंट्रोल कर सकते हैं, उसको स्लो कर सकते हैं। इससे ज्यादा उनकी कोई हैसियत नहीं है, कुछ नहीं कर सकते वो, जिससे आपको मिल सकती है थोड़ी बहुत ज्यादा Battery लाइफ। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और जो लोग नए हैं वो ऐसे ही और भी मजेदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।